Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे KBES Knowledge Based Expert System। तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट आता है कि KBES क्या होता है, इसका मीनिंग, इसके कंपोनेंट, बेनिफिट और क्या चैलेंजेस होते हैं। इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप MIS से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट आता है what is KBES, Knowledge Based Expert System क्या होता है। एक प्रिंसिपल मेंबर है, ये एक AI group का सिस्टम होता है, मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का। ये आपको एडवांस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है कंप्यूटर के बारे में, उसके रिसोर्सेज के बारे में, और ये शिफ्ट होते जा रहा है डिमांडिंग टास्क की तरफ, मतलब जो भी लोगों की डिमांड है उसके अकॉर्डिंग ये काम करता है, उनको नॉलेज प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका मीनिंग। जो भी सोसाइटी और इंडस्ट्री है आजकल वो बहुत ज़्यादा नॉलेज ओरिएंटेड हो गई है। डिफरेंट टाइप के एक्सपर्ट्स अवेलेबल है जो कि प्रॉब्लम सॉल्विंग पे काम करते हैं, डिसीजन मेकिंग पे काम करते हैं। तो KBES एक प्रोडक्टिव टूल बन गया है जो कि आपको कलेक्टिवली नॉलेज प्रोवाइड करता है एक और उससे ज़्यादा एक्सपर्ट्स के बारे में। ये एक्ट करता है कि एक एक्सपर्ट है जो कि आपके डिमांड के अकॉर्डिंग एनी टाइम एनीवेयर आपकी हेल्प करता है, मनी को सेव करता है और आपको बहुत कम पैसे में एक्सपर्ट नॉलेज प्रोवाइड करता है और ये आपको हाई लेवल की कंसिस्टेंसी भी प्रोवाइड करता है। तो KBES एक कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम है जिसको कि यूज और प्रोड्यूस किया जाता है नॉलेज के लिए, डेटा इन्फॉर्मेशन के लिए। ये सिस्टम की एबिलिटी रहती है कि आप इन्फॉर्मेशन को समझें, प्रोसेस करें, फाइनल डिसीजंस लें। जो ट्रेडिशनल कंप्यूटर सिस्टम होते थे उनके पास इसका आइडिया नहीं होगा, पर आप अब इसको प्रोसेसिंग कर सकते हैं। तो नॉलेज बेस्ड एक्सपर्ट सिस्टम एक सॉफ्टवेयर या कंप्यूटर बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम है जो कि आपको नॉलेज डेटा देता है जिसको कि आप प्रोसेस कर सकते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम के थ्रू और आप किसी कंक्लूजन को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या कंपोनेंट्स होते हैं इसके। तो इसमें तीन हैं, नॉलेज बेस्ड, इन्फ्रेंस इंजन और यूजर इन्फ्रेंस। इनको हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है नॉलेज बेस। नॉलेज बेस एक स्टोर हाउस है जिसमें डिफरेंट फॉर्म के नॉलेज है। नॉलेज बेस एस्टेब्लिश कलेक्शन होता है इन्फॉर्मेशन का और रिसोर्सेज का। ये सिस्टम यूज किया जाता है रिपोजिटरी की तरह, जिसमें कि आप नॉलेज का यूज कर सकते हैं डिसीजन लेने के लिए इस सिस्टम के थ्रू। नेक्स्ट आता है inference engine. AI inference engine use किया जाता है ताकि आप कितना नॉलेज प्रेजेंट है नॉलेज बेस के अकॉर्डिंग उसको समझ सके। इन्फ्रेंस इंजन प्रोसेस करता है डेटा को किसी भी सिस्टम में। ये एक्ट करता है कि हम सर्च इंजन को देखें किसी भी सिस्टम में वो कैसे लोकेट है, क्या रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो कि किसी भी रिक्वेस्ट पे इन्फ्रेंस इंजन प्रोवाइड करता है लोगों को, वो उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने का काम करते हैं। नेक्स्ट आता है यूजर इन्फ्रेंस। ये आपको अप्रोप्रिएट यूजर इन्फ्लुएंस को बताता है कि कितने लोग प्रेजेंट है, क्या नेचुरल है। ये लैंग्वेज प्रोसेसिंग की फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। यूजर इन्फ्लुएंस देखते हैं कि नॉलेज बेस्ड सिस्टम कैसे अपेयर होता है यूजर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, और ये अलाउ करता है कि लोग अपनी रिक्वेस्ट उसमें डाल सकते हैं और वो उनको रिजल्ट दे रहा है। मतलब इस तरीके से यूजर उस सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करता है। तो ये तीन मेन कंपोनेंट होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। फर्स्ट आता है कि यह आपको गुड्स एंड डिलीवरी की प्रोसेस में हेल्प करता है। बी टू सी बिजनेस में आप उसको इजीली इंक्रीज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है यह असिस्ट करता है यूजर्स को कि वो एक्सपर्ट तरीके से डिसीजंस को ले सकते हैं, नए नॉलेज को क्रिएट करता है, एग्जिस्टिंग डेटा का रिव्यू करता है, नॉलेज को स्टोर करता है, ग्रुप करता है डेटा को डिफरेंट एरिया के एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग, हैंडल करता है सिग्निफिकेंस अमाउंट में क्या स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड डेटा है, इंटेलिजेंसी और इफिशियंसी के बेसिस पे इंप्रूव करता है प्रोडक्टिविटी को, कंसिस्टेंसी को डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, इंटीग्रेट करता है नॉलेज को लार्ज स्केल पे ताकि कॉमन प्लेटफॉर्म पे नॉलेज को एक्सेस किया जा सके, इफिशिएंट डॉक्यूमेंटेशन प्रोवाइड करता है इंपॉर्टेंट डेटा को यूजर्स में और स्टोर करके रखता है डेटा को फ्यूचर यूज के लिए। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या चैलेंजेस होते हैं नॉलेज बेस्ड सिस्टम के। फर्स्ट है एक्वायरिंग, ऑर्गेनाइज और manipulation large volume of data and information. इसको लार्ज वॉल्यूम में डेटा को लेना पड़ता है, ऑर्गेनाइज करना पड़ता है और मैनिपुलेट करना पड़ता है। नेक्स्ट आता है experience potential anomalies in the system such as redundant rules and circular dependency. जो भी सिस्टम है उसमें आपको रूल्स को फॉलो करना होता है और आपकी इसमें बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी हो जाती है। नेक्स्ट आता है handling the limitation of scientific and cognitive techniques. इसमें आप हैंडल करते हैं साइंटिफिक और कॉग्निटिव टेक्निक्स को। नेक्स्ट आता है providing a system that is only a high level quality as the data and information is content. ये सिर्फ हाई क्वालिटी की इंफॉर्मेशन या डेटा को प्रोवाइड करता है। इस सिस्टम में आप सिर्फ हाई क्वालिटी का ही डेटा और इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है require accurate and extensive data to perform correctly. आपको इसको सही तरीके से परफॉर्म करने के लिए करेक्ट डेटा की और सही डेटा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी ताकि आपका ये सिस्टम अच्छी तरीके से काम कर सके। तो इस वीडियो में आपने देखा कि नॉलेज बेस्ड एक्सपर्ट सिस्टम क्या होता है, इसका मीनिंग, कंपोनेंट, बेनिफिट और चैलेंजेस। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.